कि अबनोर्म लेटीज आफ आज जब हम लोग चाप्छा कर रहे हैं एबनोर्म लेटीज आफ फर्स ट्रीमेस्टर लेडिंग जिस से का जो ब्लेडिंग होता है फिर्स ट्रीमेस्टर में अप्टू 13-14 बीच करता है यहां तक CRL देवलप करता है तो उस तर्म से में लोग तेटेंग एबर्संग लाइड ओवं इस्ट आबर्स नहीं कुप्रिट आबर्स और इंट्राइट आप्योस्टर आप्योस्टर आप्योसी में जो सिच्वेशन हो नहीं किया पहला तो एक इको जैनी क्लेक्शन होता है इस नोफ सॉलिट प्रोड़क फाट नोफ यूण इस न उस्टर टम कंटेंट आण सकर्ट हर क धिन जैनर इस में क्या ओता हुक होता है इसमें होता है इस में क्ट्राइट कटेंट आप सॉलिट अकटेंग एो सिर्दी चendo and इस में तक तीमे क्लेक्श स्वेटिन इंह यूशेक्श पर आउप आता है कि एको जैनिक कंफ्लेक्स या इसमें क्या होता है फिटल कॉंटेंट रहता है सॉर्ड़ी ड्रेस इस्टिप्र इसकी मेरा है दोनों का सिट्रेशन दोनों आर्पी उसी ही है बट इकोजिनिक के कलेक्शन है आयकुजैनिक एक देन्स सब्सक्राइब करते है उसको यह में क्या होता है हमेट होता है इसे कानुमस चोट लगने से हम्रेजी का स्टेज होने से क्या होता है यक्जैनिक देन्स अरिया मतलब जो प्लसेंटल का जो इकोजिनिक देन्स आरिया मतलब जो प्लसेंटल का जो जिए नेच्रव नॉर्मन कुछ से का देंसिटी हाइपो हो जाएगा ब्लेकनेस बढ़ जाएगा समझ गए इस स्टीज में भी ब्रेडिंग होता है बट यहां हमारा क्या सेकंटरी पर्जेंटेशन क्या मिलेगा इंब्रियों का फिटल फोल का फिचार विश्लाइज होगा यह ठीक है मतलब है नॉर्मल है ड्यो नॉर्मल आइतकर है तो लिग अपार कि लास्ट जो सफ्रेशन होता है बेश्ट पर नाहीं भी क्यों है कि हमारा त्यल जो डियो है उसमें मोटमें नजट नहीं आएगा कार्डिक एक्टिव्यटी इस नजब नहीं आएगा हुआ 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 है अगर नजर नहीं आता है मोमेंट नजर आता नहीं है तो क्या होगा अगर निस्टर वार्शन का वर्ण हम कब तर वीज़ करें के सियारे मुतलब 12 13 अब तू फस्ट रिमिस्टर का और इसके बाद का सेच्वेशन जोब अपर लिंग लूवर लिप्स टेवल अजाता है यह एवल पर जेंटेशन में आ जाता है अब हम लोग उसको और जी एस डी नापर के हमको नापना पाड़ता है जीस टी बीपीड बाइमेटिक प्रोफाइल एच च च च च फल मतलब है चर्कूंफरेंस अब्रूम्ट नग्स बैडिय पराइटल डामेंटर हीमर लेंग जब प्रूपर डेवलप हो जाता है उस व्वस्ता में अगर फिटल मूविंट नहीं मिलता है कार्डिक एक्टिविटी नहीं मिलता है तो हम क्यां मोते हैं उसको आयू इंट्राइट देख को एक पॉइंट नहीं है अब जो पॉइंट्स बता है जैसा कि पहले हम बता चुके हैं और जो है आफ था है जा ओपोजिशन हर फंडल होता है अंडो एंटेरीज भी होता है अदो पोस्टेजरी वी होता है एड नॉर्मल है यह स्टेज नॉर्मल स्टेजिस को मांगते हैं ठीक है लेकिन कभी-कभी लोग प्रियावल कैसे में उसलिए जो है इंटेरियर लोलाइब हो जाता है लासेंटा प्रिव्यार का केसे आगे हम लोग पढ़ेंगे लेकिन इसमें क्या होता है सीरेके स्टेज में प्लासेंटा जो और उन ड्रफ करता है अदनी अधिक वह कुरियों इंटरनल उस्तरक आगनो राइक में आ जाता है या किसी किसी केश में टफिंट्थव नो लाइग में मतलब अगर प्लस इंटा का जो इंटरनल वेज़ की दुरी के अगर 20 एम है तो वीश एमें अवे में प्रों कि कर दूरा मतलब इस केस में प्लासेंटा इंटेरियर लो लाइंग है 20 mm अवे फ्रॉं इंटर्नल वेश कुछ केस में प्लासेंटा क्या करता है इंटर्नल वेश्क कर जाता है यहां क्या होगा प्लासेंटा इस इंटेरियर टुचिंग टू इंटर्न वेश्क दोनों स्टेज में ब्लेडिंग के चंसे बन सकते हैं बटेवेश्क नॉर्मल होगा इंटाइम के साथ नॉर्मल को जाता है हां काउज अप्लेडिंग में प्लासेंटा लो लाइंग होगा यह प्लासेंटा इस पढ़ते हैं लो प्लासिंटा प्रीविया मार्जिनल सब मार्जिनल टोटल पार्सियल एसा रावस पर हम लोग अन्य डिस्टस करें लेकिन जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में काउज ऑफ लेडिंग है उस जब फोकस पॉइंट है हमारा मतलब जो सिम्टोमाइटिक ज़र आए अगर जिए तक बना हुआ फर मेशन है वसका सिफ देस्टेशनल सेख बना हुआ है नौट इंब्रियो नोर्मल जी सेक का सेप साइज देखना है इसेट में अगर फीटर बना है तो उसके अंदर काडिक अक्टिविटी देखना है थर्ड में जो डिस्ट अगर जा रहा है तो रियक्षन उसका एडुकेट है कि अने लुकेट है एक चीज एक जब्रियो डेवलप कर जाता है तो उसके अंदर का फीटल काडिक एक्टिविटी देखना है एड़ जो को रियों जो डेवलप कर रहा है ओ इंटरियर है पोस्टेरियर मतलब इंटर्नल किसे कितना डिस्टेंस मेंटेंट कर रहा है अगर रों इंटरेज के लो जा रहा है तνत टोफ मेंका स्टेज में हैं इस पॉइंट के अगार करते हैं सब्सक्राइब करता है कि हमने करवाया है उसके बाद उसकी ग्लेडिंग रेगुलर है कि क्या है कि विस्ट अबर्शन हो चुका है डिन्सी हुआ है किसी का नवस्ट एंटीपिक हुआ है उसके बाद भी ब्लेडिंग पर्सिष्ट कर रहा है इस अवस्ता में मेरे को देखना क्या होता है कि पहला अवस्ता है इंडोमेट्रियल के बीटी के अंदर कोई ऐसा एकोजेनी क्लेक्शन या इकोजेनी कॉंटेंट फिटल कॉंटेंट को उसको हम लोग आर्पी ओसी से जानते हैं इंटन पुड़क्ट आफ कॉंसेप्शन ठीक है तो इसमें दो स्टेज है पहला स्टेज का है एक इकटोजेनीक इन्डोमेट्रियल में क्लेक्शन आएगा नेसमें के आएगा एक फोकल इकोजानीक आलिया नायक लगिंट्र फीटल कॉंटेंट और दोनों क्लेक्सिकाहें में सब्सक्राइब करने के बाद जो अर्ली अस्टेज में नहीं मिलता या और भी एम्प्रियो डेवल्प करने के बाद जो कुछ कंसेप्शन बच जाता है उसको फिटन कॉंटेंट पहते हैं मतलब इनकंप्लेट एबॉर्शन का भी केस इसे स्टेज में आता है तो हमको देखना क्या है आप्टार एंटीपी आप्टार एबोर्शन कोई केस अगर पैसल आता है डीडिंग का स्टेज लेकर के इस फंक्शन रिट्राइट बिल्दिंग अस्टेज लेकर के तो फोकस्पाइब क्या रहेगा आप यूसी दो में ट्रिया ठीक है कि यह अप्टार मुलमेटीज आप थासा कि इसके अप्सपाइब कर दो में टो स्टेज बीडि़ इसके है